ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आज हम बात करें कि बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष की कुर्सी पर आखिर कौन बैठेगा और कब बैठेगा। इस दौरान सवाल यह भी खड़ा होता है कि जिस जिसके नाम सामने आते हैं उसके मामले भी सामने आ जाते हैं, और क्या ये महज एक इत्तेफाक है? रामलाल शर्मा जी, सर महज इत्तेफाक कहा जाए या फिर सोची समझी एक साजिश कही जाए कि जो जो नाम सामने आता है उस इसके खिलाफ प्रदेश के अंदर आरोप भी सामने आ जाते हैं?
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा, जो अभी अर्चना जी जिस बात का जिक्र कर रही थी उसकी मैं उत्तर देना चाहूँगा।
जी
भारतीय जनता पार्टी का प्रत्येक कार्यकर्ता एक संगठन के कार्यकर्ता के नाते काम करता है। हो सकता है कि उसको जिम्मेदारी किसी के जिला के रूप में जिम्मेदारी मिले हो, प्रदेश के रूप में जिम्मेदारी मिले या अन्य पदाधिकारी के रूप में जिम्मेदारी मिले। ये एक साधारण प्रक्रिया है। इसमें किसी तरीके की कांग्रेस की जो कार्यशैली है उसके अनुरूप हमारी पार्टी काम नहीं करती है। और दूसरी बात ये कि हमारी पार्टी के अंदर मैं इस बात को स्वीकार करता हूँ कि 45 दिन से जिस बात की जिक्र आप सब लोग कर रहे हैं, लेकिन हमारे एक मुखिया का आदेश नहीं चलता।
जी,
भारतीय जनता पार्टी के अंदर अगला राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन होगा ये कोई नहीं कह सकता, जबकि कांग्रेस पार्टी के अंदर तो अगला अध्यक्ष भी उसी परिवार से बनने वाला है,
अरे आप अपने अध्यक्ष
सर लेकिन सवाल तो
उसमें कहीं कोई
के बदनामी हो, कांग्रेस
यह है कि जब कोई
किंतु परंतु नहीं है,
पे आ जाते हो।
इस्तीफा मंजूर होता है कोई नाम तो आगे होता है।
ठीक है। और जिस तरीके से सोलंकी जी,
विजेंद्र जी,
जी
अर्चना जी जिस बात का जिक्र कर रही है, ये हमारे
वंशवाद का आरोप लगाते हैं, प्रदेश में वंशवाद चल रहा है, माँ बेटे की सरकार, और जेब से निकालकर अध्यक्ष बनते इस पार्टी में हमने देखे हैं।
मेरी बात सुनो अर्चना जी, सबको पता है आपकी पार्टी की क्या स्थिति है।
जना कृष्णमूर्ति कौन थे आपके कार्यकर्ता नहीं जानते थे।
शाहपुरा के अंदर 2 दिन पहले क्या हुआ है, आपके पूर्व मेयर ने क्या स्टेटमेंट दिए हैं।
और रामलाल जी, वंशवाद से खराब तो चमचावाद है जो आपके चल रहा है।
अर्चना जी, आपके पूर्व मेयर ने क्या स्टेटमेंट दिए सबको पता है। शाहपुरा के अंदर क्या हुआ है आपकी पार्टी के अंदर कोई अनुशासन नहीं है, कोई अनुशासन नहीं है आपकी पार्टी के अंदर।
अरे आपके यहाँ नहीं होता। कटारिया जी के साथ क्या हुआ बंद कमरे में?
जिस बात की चर्चा आप और जिक्र आप कर रहे हो,
आपके यहाँ क्या हो रहा है आप मुझे बताओ।
जी
आपके नेता क्या बयान दे रहे हैं किसानों को लेकर के?
आप अपनी पार्टी की चिंता करो, हमारी पार्टी की चिंता छोड़ो।
किसान मुआवजे के लिए आत्महत्या करता है।
आप हमारी पार्टी की चिंता छोड़ो, चिंता आप अपनी पार्टी की करो।
एक कह रहा है कि मोदी जी तो विष्णु के अवतार है, चमत्कार करेंगे।
आज ही आपके प्रदेश कार्यालय के अंदर क्या हुआ है किसी को बताने की आवश्यकता नहीं है।
आप लोगों के स्तर जो है मानसिक, उस पर तो सब हंस रहे हैं।
आपके शीर्ष नेतृत्व तो एकमत नहीं है, जिम्मेदार पद के ऊपर बैठे हुए जिस तरीके से झगड़ा कर रहे हैं।
और हमने आपको ही सुनिए, हमने कोई आप पर आक्षेप नहीं लगाए, लेकिन आपके अंदर समस्या है कि आप अपनी जो अध्यक्ष है उसका चयन तो कर
आप हमारी पार्टी की चिंता मत करो, आप तो अपनी चिंता करो ना।
ठीक है सर, ठीक है, मैं रोकना चाहूंगा, लेकिन खुद तो चिंताएं कर रहे होंगे, 45 दिन से कुर्सी खाली है, किसी को तो भरने के लिए
नहीं पा रहे, तो आरोप प्रत्यारोप की राजनीति में उतर गए।
निश्चित रूप से देखिए सोलंकी जी, कई बार निर्णय ऐसे
आना पड़ेगा,
जिसका नाम आएगा ना विजेंद्र जी,
होते हैं कि सिर्फ प्रदेश के ही मुद्दे नहीं है,
उसके मामले सामने आ जाएंगे।
उसके मामले सामने आएंगे,
अन्य
जी
वो अपराधी घोषित हो जाएगा।
प्रदेशों के विषय भी लंबित रहते हैं। जो अन्य प्रदेशों के
ठीक है सर, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि क्या महज इत्तेफाक है?
हमें इससे क्या तकलीफ है, हमारे लिए तो अच्छा है ना।
अर्जुना मेघवाल का नाम सामने आए, मामले सामने आ गए, ओम बिरला का नाम सामने आया, मामले सामने आ गए, गजेंद्र शेखावत का नाम सामने आया, मामले सामने आ गए, महज इत्तेफाक है?
इस लोकतंत्र के अंदर सबको फ्रीडम है, प्रेस को भी
और कांग्रेस लाती नहीं है मामले सामने, आप ही
जी
फ्रीडम है, व्यक्तियों को भी फ्रीडम है, जो भी है।
लोग लेकर आते हो, तैयार बैठे हो, जेब में तैयार है सारे मामले और जेब में अध्यक्ष भी तैयार है।
लेकिन इस बात को हम इस बात से जोड़ कर नहीं दे सकते जिसका नाम चला उसी के मामले ही आए।
जी अच्छा, ये भी महज इत्तेफाक नहीं है, ये भी महज इत्तेफाक कि
लेकिन मैं तो ये कहूंगा,
आप मुझे
कांग्रेस एक भी मामला
लेकिन
बताइए, अमित भाई
नहीं ला रही
मैं तो
शाह का चुनाव हुआ था क्या रामलाल
है, ये सब मामले भी अपने
अर्चना जी, आप तो
जी?
आप ही आ रहे हैं।
अपनी चिंता करो ना, आप तो अपनी चिंता करो ना।
अरे आप फिर हमारी क्यों कर रहे हो? आप मुझे बताओ, अमित भाई शाह का चुनाव हुआ था क्या?
ठीक है ठीक है, मनीष गोदा जी, गोदा जी, सर
जेब से निकाल के बनाया था अध्यक्ष।
कोई नहीं, सर्वसम्मति से निर्णय हुआ था,
ये महज
हमारे यहाँ जब चुनाव
इत्तेफाक,
सर्वसम्मति से निर्णय हुआ था।
होता है बूथ
जो जो नाम सामने आए उनके मामले
आपकी पार्टी की तरह नहीं,
से लेकर के
सामने आ गए, और
सीताराम
शीर्ष नेतृत्व
कमाल की बात यह कि कांग्रेस ने एक भी नहीं सामने लाए।
केसरी को एक दिन के अंदर कार्यालय से उठा के बाहर फेंक दिया जाए,
अरे हमारे यहाँ क्या हुआ उसकी छोड़ो, वर्तमान में
देखिए, इसमें कोई शक
उसकी छोड़ो।
जीना
नहीं है कि
जी
सीखो, अध्यक्ष ही नहीं है आपके पास।
जितने भी मामले आए हैं सामने उसमें कांग्रेस का कोई रोल नहीं है, अभी तक तो सामने आया नहीं ये कुछ।
ठीक है जी जी सर, यही तो एक और बड़ी खबर है।
हाँ, मतलब अपने आप में एक इसीलिए अजीब लग रही है चीज़ कि जिस जिसके नाम सामने आ रहे हैं उसका कोई ना कोई मामला एकदम से सामने आ रहा है और ये मामले अलग अलग जगहों से दर्ज हो रहे हैं, शिकायतें की जा रही है, तो उससे कहीं ना कहीं ये लगता है कि एक अलग तरह का एक पॉलिटिक्स चल रही है।
जी।
अब वो क्या है, वो पार्टी के अंदर की पॉलिटिक्स को भी कहीं ना कहीं उजागर करती है। और चुनावी वर्ष में मुझे नहीं लगता कि बीजेपी को इस सब में पड़ना चाहिए था।
जी।
अभी की जो स्थिति हम देख रहे हैं वो ठीक है, वहाँ पे जब आपका उपचुनाव हुआ था उसके बाद पार्टी बड़ी मुश्किल से उस धक्के को संभाल के आगे बढ़ने लगी थी, लेकिन इस पूरे मामले ने, मतलब इस 45 दिन के एपिसोड ने मुझे लगता है कि पार्टी को बहुत बुरी तरह से डीरेल किया है उस प्रोसेस से, जो कि पहले धक्का लगा था, फिर बड़ी मुश्किल से आने लगे थे, अब वापस डीरेल हो गए।
जी।
अभी कैसे सुधरेगा, क्या करेगी पार्टी इसके लिए मुझे नहीं पता, ये पार्टी जाने, पार्टी का काम जाने, लेकिन इससे ओवरऑल पार्टी के लिए बहुत बुरा मैसेज जा रहा है, मैं तो इतना सा जानता हूँ।
जी।
और हम जब लोगों से बात करते हैं तो वो भी ये कहते हैं कि इस बार जो स्थिति देखने में आई है पहले कभी नहीं देखी, 45-45 दिन तक और चुनावी साल के अंदर प्रदेश अध्यक्ष का ना होना और एक नाम को लेकर के फिर कई तरह की कास्ट पॉलिटिक्स की बात होना, मंत्रियों का वहाँ जाना,
जी,
कमेटी बनाना।
खुद मुख्यमंत्री का, मतलब बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं।
और रिएक्शन का वेट करना। जी
तो ये चीज़ें मुझे नहीं लगता कि पार्टी के लिए इस समय कम से कम सेहत।
ठीक है। अर्चना शर्मा जी, आपने ये कहा कि कांग्रेस ने एक भी मुद्दे को नहीं उठाया, अब इसका मामले का मतलब क्या माना जाए? यह माना जाए कि कांग्रेस इन सब चीजों में पड़ती नहीं, सियासत करना नहीं चाहती, या फिर उसके पास ये जानकारी होती ही नहीं है?
नहीं देखिए विजेंद्र जी, राजनीतिक शुचिता इसी चीज को मांगती है कि कम से कम किसी दूसरे के संगठन को लेकर के हम बीच में कुछ हस्तक्षेप ना करें। अब दुविधा क्या है कि यहाँ तो रोज नया नाम आता है, फिर कल सुनने में एक कमेटी का गठन कर दिया गया, साहब 3 लोग मिलकर के निश्चय करेंगे किसका नाम आगे बढ़ाना है। तो जब इतना कह सकते कंफ्यूजन हो, इतना सिर फुटोवल हो, इतनी निष्ठाओं का आकलन करने की स्थिति उत्पन्न हो जाए, तो कम से कम मैं रामलाल जी इतने वरिष्ठ विधायक हैं, इनसे एक निवेदन करूँ, कांग्रेस को मत घसीटिए।
जी
हमने कभी भी आपकी पार्टी के इस तरह से होती छिछलेपन को हमने कभी राजनीतिक मुद्दा नहीं बनाया। हम सिर्फ इतना कहते हैं कि कम से कम ऐसा प्रेसिडेंट मत लाइए इस पूरे राजनीतिक पटल में कि लोगों को ये सोचने के लिए मजबूर होना पड़े कि यदि राजनीति में प्रतिभागिता रखनी है तो चमचावाद को प्रश्रय देकर ही आगे बढ़ा जा सकता है। ये देखने को राजस्थान की जनता को मिला। और ये भी मत कहिए कि एक फैमिली को लेकर के हम चलते हैं। हमारे यहाँ चुनाव होता है बूथ से लेकर के राष्ट्रीय अध्यक्ष तक का, उसे चुनाव आयोग मॉनिटर करता है। आप क्या मैंने नहीं देखा, आप क्या जब जना कृष्णमूर्ति को अध्यक्ष बनाया राष्ट्रीय, तो बहुत लोग कह रहे थे व्यक्ति है कौन, हम तो जानते ही नहीं है। तो ऐसे उदाहरण आपने प्रस्तुत किया। अमित भाई शाह गुजरात से आते हैं, प्रधानमंत्री भी गुजरात से आते हैं, उनके लिए आपने नियम बदले, दोबारा उनको अध्यक्ष बना दिया। तो ऐसी स्थितियां आपके यहाँ उत्पन्न हुई है, अप्रिय स्थितियां उत्पन्न हुई है, आपकी पार्टी की परंपराओं के खिलाफ हुई है। अटल जी आडवाणी जी की जो भारतीय जनता पार्टी थी उसके विपरीत यहाँ पर व्यवहार किया जा रहा है।
जी ठीक है, लेकिन मैं ये भी जानना चाहूंगा, कांग्रेस के अंदर जो शाहपुरा में हुआ, जो जयपुर के अंदर हुआ, ये किस चीज का रिएक्शन?
ये आपके लिए विचारणीय चिंतनीय मुद्दा होना चाहिए, ना कि आरोप प्रत्यारोप की राजनीति करके आप इस तरह की बात करें। जी जी
नहीं, आज जयपुर में भी हुआ है।
देखिए, इसको लेकर के सुनिए मेरी बात विजयन जी, इस चीज़ को लेकर के हमने कभी डिफेंड नहीं किया और हमारे प्रदेश अध्यक्ष ने उसके दूसरे दिन जब प्रेस वार्ता हुई तो स्पष्ट रूप से कहा इनडिसिप्लिन की स्वीकार्यता किसी स्तर पर नहीं होगी।
जी
हमने जांच कमेटी बनाई, कुछ लोगों को सस्पेंड किया, कुछ को शो कॉज नोटिस दिया।
जी
लेकिन मेरा फिर भी कहना है, राजनीति तभी अच्छी स्वीकार्य होती है जनता के बीच में जब आप गरिमा और संयम के साथ चले।
जी
और हम अपने नेताओं को संदेश दे रहे हैं, अगर आप आचरण अच्छा रखेंगे तो आपके लिए सुखद है, नहीं रखेंगे तो पार्टी बाहर का रास्ता दिखाने के लिए तैयार है।
ठीक ठीक है रामलाल जी, ये तो बीजेपी के लिए अच्छा है क्योंकि फिलहाल आप कुछ भी कह सकते हैं, कोई भी कुछ कह सकता है, सस्पेंड करने वाला कोई नहीं है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के अंदर अनुशासनात्मक समिति बनी हुई है। अगर कोई कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी का अगर इस तरीके की कोई गतिविधियों में संलग्न रहता है
और
सर छोड़
तो
मुख्यमंत्री कर रहे हैं,
दीजिए ना सर, सर छोड़ दीजिए, एक भी कार्रवाई हुई किसी के खिलाफ?
उसकी निश्चित रूप से कार्रवाई होती है। लेकिन वो निश्चित रूप से हुई ना, जिन्होंने इस तरीके की हरकतें की है निश्चित रूप से कार्रवाई की है,
कटारिया जी को कमरा
सर
पार्टी से बाहर भी किए हैं।
बंद करके उनके साथ दुर्व्यवहार कर
कितने नाम गिनाऊं मैं,
नहीं, कितने नाम
दिया,
सर कितने नाम गिनाऊं?
क्या,
कहाँ कार्रवाई करते हो आप?
घनश्याम तिवारी, अभी तक कोई कार्रवाई हुई?
हमारे विधायकों के खिलाफ कार्रवाई हुई है,
गुंजल जी ने हाथ तोड़
प्रहलाद गुंजल
कोटा से आने वाले मान्य
दिया एएन का,
बहाल हो गए, भवानी सिंह राजावत, इसके अलावा और कितने नाम
विधायक के खिलाफ कार्रवाई हुई है।
वो तो प्रधानमंत्री का प्लेन उतरने नहीं
गिनाऊं सर? कोई कार्रवाई हुई किसी के खिलाफ?
ना ना, निश्चित रूप से
देना ये कहने की बात कह दी उन्होंने,
नोटबंदी के बाद जो बयान दिया था उन्होंने, कोई एक्शन हुआ?
कार्रवाई हुई है। ना ना, निश्चित रूप से कार्रवाई हुई है। कोटा से आने वाले पहले भी एक मान्य विधायक ने जो स्टेटमेंट उसकी ऑडियो रिलीज हुई थी उस आधार पर कार्रवाई हुई, पार्टी ने
जी
लेकिन आपने
उसको निलंबित किया।
अच्छा सर ठीक है, क्या ये वाकई में सच है?
वापस ले लिया ना उनको।
मुझे प्रोग्राम को क्लोज करना है। जो भी प्रदेश अध्यक्ष होगा उसको 3 पैरामीटर पर अपने आप को साबित करना होगा। पहला जाति, दूसरा संघ, तीसरा केंद्र और चौथा प्रदेश। ये 4 पैरामीटर जिस पर उसको साबित होना होगा।
कोई साबित होने की आवश्यकता नहीं है, पैरामीटर सिर्फ एक ही है, सब कार्यकर्ताओं को साथ लेकर, सब कार्यकर्ताओं को,
एक ही पैरामीटर है, वो पैरामीटर केंद्र नहीं मान रहा है।
जी
वो मेरी बात सुनिए अर्चना जी मेरी बात सुनिए।
पैरामीटर राजस्थान के पैरामीटर को केंद्र नहीं मान रहा।
मुझे आज भी पता है सीताराम केसरी को किस तरीके से
आपने कहा ना एक ही पैरामीटर है, तो उस
अच्छा ठीक है रामलाल जी,
उसके कार्यालय से उठाकर बाहर
पैरामीटर
वो
फेंकने का
को बता दो ना आप।
पैरामीटर बताइए जरा।
काम किया था। आप अपनी अनुशासन की जो है ना
ठीक है सर, पैरामीटर बताइए, वो कौन सा
हम तो अनुशासन
नसीहत वो दूसरों को दो।
पैरामीटर है?
की वाली पार्टी है, हमारे यहाँ तो
पैरामीटर सिर्फ एक ही है कि
जी क्या है सर?
स्वीकार्यता होती है, जिसे अध्यक्ष बनाए सिर माथे पर लेती है पूरी पार्टी।
भारतीय जनता पार्टी के अंदर आपसी सहमति के आधार के ऊपर आपसी तालमेल के साथ सब कार्यकर्ताओं को साथ लेकर सबसे
जी
ये तालमेल ही तो नहीं
तालमेल के साथ काम कर सके,
सर, कार्यकर्ताओं से कहां पूछा जा रहा है?
दिख रहा रामलाल जी।
ठीक है Manish Goda ji, final comment sir, जो मैंने 4 पैरामीटर बताए ये जरूरी है जो भी बैठेगा कुर्सी पर?
उसी तरीके से प्रदेश अध्यक्ष तय होगा।
<clears throat> देखिए, इस समय तो एक ही पैरामीटर दिख रहा है कि जो सीएम को पसंद होगा वो मुख्यमंत्री बनेगा, क्योंकि और ये बहुत ऑब्वियस सी बात भी है, मुझे लगता है कि पॉलिटिकल नज़रिए से देखा जाए तो हमने देखा है कि जहाँ जी इस तरह की स्थिति बनी है कि प्रदेश अध्यक्ष थोड़ा सा अलग।
जी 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 चलिए मनीष जी, शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। अर्चना जी आपका भी शुक्रिया और रामलाल जी आपका भी शुक्रिया चर्चा में शामिल होने के लिए। वाकई में 4 पैरामीटर और उसके ऊपर एक और पैरामीटर जिसका जिक्र यहां पर किया जा रहा है, और तभी इस कुर्सी पर कोई बैठ सकता है। Big fight live में फिलहाल इतना ही।